हेलो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर और वैशाली आइट्सन प्रिंट्स आज इंट्रेक्शन का मोताज नहीं है we are now a well-known company in the field of manufacturing custom printed packaging boxes आज जिस तरह के boxes को discuss करने के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है उस box को कहते हैं seal end paper box seal end paper box इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें product डालने के बाद नीचे से और उपर से दोनों तरफ से आप इसको seal करके बंद करते हैं तो इसलिए इस box को seal end box कहा जाता है अब इन seal end boxes का इस्तमाल बहुत ज्यादा होता है हमारे products की packaging में खास तोर से जितने भी FMCG products हैं या फिर जितने भी तरह के food grains related products हैं मसाले हैं तीज हैं अलग अलग तरह के herbal powders हैं अलग तरह के grains हैं और इन boxes को अलग अलग capacity के लिए और अलग तरह के product के लिए कस्टमाइज किया जा सकता है जैसे कोई volumetric weight लेता है उसके लिए box का size बड़ा बनता है मसाले की अगर हम बात करें तो मसाले के लिए एक fix size है जिसमें हम 100 ग्राम 50 ग्राम 200 ग्राम आदा किलो और 1 किलो के मसाले बनाते हैं लेकिन वहीं अगर हम उसी mechanism में tea के लिए box जब बनाते हैं तो उसका size थोड़ा स space लेता है तो मसाले के boxes में spices के boxes में बहुत ज्यादा इस्तमाल होता है और इस तरह spices का business बहुत तेरी से बढ़ा है लोग सब अपनी branding करके मसाले को अपने नाम से बनवा करके market कर रहे हैं तो आए सबसे पहले सबसे चोटे size के box की बात करते हैं सबसे चोटे size का box जैसा कि 8 different products के लिए बनाया गया है यह 8 different products एक साथ printing हो जाती है के लिए मैंने एक अलग video भी बनाया है 50 gram के boxes के लिए 50 gram के boxes में 8 variant एक साथ हम लोग print कर देते हैं इसके लिए separate video आपको हमारे YouTube चैनल पर मिल जाएगा अब यह 100 gram की बात करते हैं 100 gram में जैसा कि आप देख रहे हैं यह 6 variant हमारे हाथ में है यह chili powder का है यह turmeric के लिए है किसी तरह से यह cumin powder के लिए है यह coriander powder के लिए है यह punch फोड़न है और यह सबजी मसाला है तो हम 6 variant 6 अलग अलग design 100 gram के print कर लेते हैं अब मैं इनके qualities की बात करूंगा कि किस-kis qualities में यह boxes बना रहे हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं यह जो है boxes यह 100 gram capacity का sealant box है और इसमें 100 gram spice की packing हो जाती है अगर मैं इस box के size की बात करूं तो यह 13 cm से ज्यादा है थोड़ा height में 132 mm इसके length की अगर मैं बात करूं तो यह 86 mm के आसपास है और इसकी मोटाई की बात करूं तो यह 30 mm के आसपास है यह 100 gram के लिए बनाया गया box है 50 gram का box accordingly थोड़ा छोटा हो जाता है यह 50 gram capacity के लिए बनाया गया है इसका size अलग है तो इस box को बनाने के लिए जैसे मेरे हाथ में जो box है इसको बनाने के लिए अंदर से gray back duplex paper का इस्तमाल किया गया है पेपर के बारे में मैं बताता चलू के paper की quality आम तोर से मसाले में recycle paper board duplex इस्तमाल किया जाता है यह duplex है recycle paper board लेकिन कुछ company ऐसी हैं जो इन boxes को first quality के paper में भी बनवाती है यह recycle नहीं है यह first quality का paper है जिसको SBS paper कहते हैं यह आशुजी मसालों का बहुत अच्छा काम है और कोई डेर से दो लाग डबे हर बहीने इनके लगते हैं तो इन लोगों के जो boxes हैं वो 50 gram के भी हों 100 gram के भी हों यह हम first quality के 270 gsm में print करते हैं और gloss lamination का काम किया जाता है तो recycle paper board में दो variant आता है एक अंदर से grey वाला और एक अंदर से white variant भी आता है दो तरह के paper में recycle board मिलता है यह white bag है और यह grey bag है लेकिन है दोनो recycle बहुत थोड़ा सा cost में difference होता है तो grey bag की जगह white board का भी इस्तेमाल किया जा सकता है पेपर के gsm की अगर हम बात करें तो यह 100 gram में 300 gsm का paper board हम लोग इस्तेमाल करते हैं और जैसे जैसे इसकी capacity बढ़ती जाती है पेपर की thickness को बढ़ा दिया जाता है लेकिन कई बार 100 gram में हम 300 की जगह 350 और 330 gsm यूज करते हैं अगर client की requirement होती है तो यह तो paper की बात हो गई अब इसके बाद printing की बात करते हैं यह normal gloss lamination किया गया यह सबसे सस्ता option है प्रिंटिंग किया gloss lamination किया और बना दिया अगर आप चाहें तो इसी को matte finish में भी बना सकते हैं यह matte lamination है comparatively gloss lamination से महगा होता है आम तोर से glossy finish ही चलता है तो यह normal print है लेकिन अगर आप चाहें तो बसाले के डबबे और attractive और सुन्दर बनाने के लिए आप metalized printing भी कर सकते हैं यह metalized printing है यह direct paper के उपर print नहीं होता है बलके paper को पहले silver film चढ़ाई जाती है और उस film के उपर UV इंक से printing कि किया जाता है यह metallic printing hybrid UV के साथ है तो इस तरह से printing आप दो तरह की करा सकते है normal printing भी और metalized printing भी तो मसाले के जो boxes हैं वो आम तोर से 100 gram की capacity में बहुत ज्यादा consumption होता है 50 gram की capacity में भी बनाया जाता है आप 100 gram 50 gram से शुरुआत कर सकते हैं अपने business की और इसके बाद आप चाहें तो 200 gram का भी box बनवा सकते हैं यह जो मेरे पास देख रहे हैं यह tea के लिए बनाया गया 200 gram है मसाले में शायद यह थोड़ा बड़ा पढ़ जाए तो इसको हम लोग एक नया size भी बनाते है वो यहां हैं यह box हमारे हाथ में है इसकी capacity 1 kg है तो जैसे जैसे आपका size बढ़ता जाता है 50 gram 100 gram 200 gram या 250 gram आधा kilo और 1 kilo वैसे वैसे paper की thickness को भी बढ़ा दिया जाता है जैसे यह हम 300 gsm में print कर सकते हैं यह भी 300 में कर सकते हैं लेकिन 300 से इसको बढ़ा के 330 350 किया जा सकता है 500 gram का box हम 350 में कम से कम print करने के लिए recommend करते हैं आदा kilo की capacity का box भी 350 में लोग बनवाते हैं कई बार 400 gsm पे भी जाते हैं इसी तरह से 1 kilo का जो box है उसको हम लोग 400 gsm में बनाते हैं अगर duplex paper में बनाया जा रहा है और अगर first quality के paper में बनाया जा रहा है यह first quality है और यह duplex है इसक box को हम लोगों ने 400 gsm recycle paper board में बनाया है तो इस तरह से यह seal in boxes को लेकर मैंने आज की यह video बनाई इस तरह के boxes का इस्तमाल अभी दीवाली के मौके पे बहुत सारे sweets को pack करने के लिए भी किया जाता है वो प्लास्टिकी blister tray के ऊपर यह cover कर दिया जाता है जैसे sohan property है basin के अबे हैं अलग लगतरा के boxes में seal in का इस्तमाल होता है एक और size है हमारे पास एक kilo rice के लिए बनाया गया box है तो मसाले में यह tea के लिए 1 kg है tea के लिए 1 kg का size थोड़ा बड़ा बनता है लेकिन अगर आप spice के लिए बना रहे हैं तो यह 1 kg मसाले के लिए sufficient size रहता है यह चावल के लिए बास्मती rice के लिए बनाया गया है और यह जो size है मेरा ख्याल से इसमें आपका 1 kg spice भी आ जाएगा इस size के अंदर तो customize किया जा सकता है size को जैसा आपकी requirement होगा उसके recording हम लोग बना सकते हैं तो यह तो था seal in box के बारे में आज का यह video वैसे हम लोग हर तर चाहे वो FMCG के product की packaging का बाहिए हो food से related products की packaging का मामला हो जितने भी mobile accessories में packaging यूज होते हैं उनके products की packing हो जितने भी fashion और ہमारे एक garment related products औरοι?. include products जूतों के डबबे, T-Shirt के डबबे, shirts के डबबे तो garment industry के लिए हमोग का म करते हैं जितने भी beauty and cosmetic industries में products use होते हैं, आपके hair oil है, आपके creams हैं, अलग-अलग तरह के, उनके packaging के लिए जो mono cartons हैं, उसका इस्तमाल करते हैं, बहुत high end quality में इस तरह के boxes बनाए जाते हैं, cosmetic के, तो यह है, हम लोग okla industrial area daily में based हैं, और हम आपकी packaging के लिए एक बहतरीन selection होंगे, अगर आप हमें choose करते हैं, एक बहुत competitive price पे और अच्छी quality की printing के साथ, हम आपको अपनी service provide देने में, करने में सक्चम हैं, and we have the team of three designers, जो packaging के लिए ही खासतोर से expert हैं, और आपके products की packaging को design करने में भी हम आपकी साहता करते हैं, तो आप भी अगर इस तरह के packaging boxes को बनवाना चाहते हैं, तो मेरे number पे संपर्क करके आप उसके बारे में जान सकते हैं, मुझे आपका जवाब देने में बहुत खुशी होगी, आप इसकी minimum order quantity, price, price की अगर बात करें तो price का में आपकी order quantity का बहुत बड़ा रोल होता है, जित इतना कम हमारा production cost आएगा, इतना कम price offer कर पाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि छोटी quantity में काम नहीं करते हैं, small quantity में भी काम करेंगे, अगर आप start-up हैं और नया business शुरू कर रहे हैं और आपको कोई ऐसा printer नहीं मिल रहा है जो आपकी quantity में आपको बना सके, तो हम उसके लिए कोई ना कोई solution आपके लिए जरूर निकालेंगे, हमारी वीडियो को देखने के लिए और बहुत बहुत धन्यवाद हमारी चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजे, और यह इस चैनल के दौरा हमारे हमारी कोशिश है कि हम अलग लगत रहके packaging boxes से आपको अवक्त कराएं, एक वूजयों हमारे हमारा को आपके लिए जिएफ झाल झाल